नमस्कार दोस्तों आपको LTP Calculator को यूज किये हुए बहुत टाइम हो सकता है और हो चुका हो लेकिन आप जो LTP Calculator के चार्ट आप एकृस्टी 1.0 के 9 सिनारियोज है उसमें अगर आप काम करते हो तो आज मैं आपके पैसे जो वो बचाने वाला हूं जिहां दोस्तों आपका लॉस भी बचाने वाला हूं और आपका ब्रोकरेज का पैसा और टैक्सेस का पैसा जो एक्स्ट्रा जाता है उसको भी बचाने की आज मैं आपको इस LTP Calculator के चार्ट आप एकृस्टी 1.0 की टेकनीक में आज एक सीक्रेट बात जो है वो बताने वाला हूं कि आप अगर और चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताके ऐसे ही नॉलेजबल वीडियो आप तक पहुंचते रहे आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे क्या वो टेकनीक रहेगी जिसते की आपका लॉसेस ना हो और आपका एक्स्ट्रा पैसा भी जो है वो वे सब्सक्राइब करना है या फिर स्टॉक के ट्रेडिंग करना है सब कुछ अगर आपको इन डीटेल में सीखना है और पूरी तरके से इसको अपना बिजनेस मान करके काम करना है इसके अंदर फुल टाइम ट्रेडिंग का तो उपर वाटस अप नंबर चल रहा होगा येलो कल कम्यूनिटी बैच ऐसा वाटस अप मुझे मैसेज किजिए और डीटेल के लिए आप मुझे सकते हो ठीक है तो वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं क्या वो टेकनिक है जिससे आपके पैसे बचने वाले है तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि इन 9 सिनारियो के अंदर आप्षन सेलिंग के लिए मोका बनता है यहाँ पर आउप्छन बाई नहीं करना है बागी सारे आउपशन बाइंग के लिए बिल्कुल गलत नॉलेज लेकर करके आप बैठा हो वित लॉजिक में बात करूंगा पहले नंबर के सिनारियों के बात करते है मैं पहले नंबर का losses ही लेने पढ़ेंगे ठीक है अब उसके logic की बात कर लेते यह scenario क्या कहता है हम लोग को यह scenario बोल रहा है कि support जो है वो strong है ठीक है यानि की market नीचे नहीं गिरने वाला support strong होने की बैसे support से market bounce back करेगा तो ऐसे में हम लोग को extension of support से market reverse उपर की की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा यहां तक तो सब बात ठीक है कि support का logic समझ में आया लेकिन resistance को देख लो resistance weak towards bottom है ठीक है resistance weak towards bottom है यानि की resistance bottom की तरफ कमजोर होने की कारण market अगर आपको resistance पे मिलेगा तो वापस से क्या करेगा नीचे की तरफ गिरेगा नीचे कैसा है support support strong है तो वापस उपर जाएगा वापस नीचे आएगा फिर उपर फिर नीचे market sideways हो जाता है यहां पर कोई बंदा बिल्कुल exact timing match करके अगर एक दो candle में scalping कर पाता है ज्यादा quantity डालके तो वही यहां पर scalping का trade लेने वाला ही बंदा इसमें चोटा सा profit बना सकता है बाकी आप अगर holding करके option buying कर रहे हो तो यह definitely आपका second number के scenario में loss जो होने वाला है इसको आपको trade नहीं करना है इसको छोड़ दो इसमें trade करने से आपका loss ही होने वाला है ज्यादा तर टाइम मैं ऐसा नहीं बोल रहा हो कि सिर्फ और सिर्फ लॉस होगा काफी कम time chances होते है कि यहाँ पर आपको profit होगा तो उससे better है इसको trade ना करना तो यहाँ पर trade नहीं करना है आपका brokerage और taxes का पैसा भी बच जाएगा और loss होने का पैसा भी यहाँ पर बच जाएगा ठीक है तो यह एक second number का सिनारियो है दूसरा सिनारियो और एक यहाँ पर है ठीक है 5th number का सिनारियो 5th number के सिनारियों में क्या बताया गया support जो है वो weak towards top है यानि कि क्या support से अगर market आएगा तो बार-बार उपर की तरफ reversal लेगा जरूर मार्केट लेकिन resistance कैसा दिखाई दे रहा है यहाँ से मार्केट यूटन लेके अमारा लॉस कर देता है तो यहाँ पर आपको ट्रेड नहीं करना है फिप नंबर वाले सिनारियो में ट्रेड को नहीं initiate करना है यहाँ पर भी आप अपने पैसे बचा सकते हो तो फुल मिला करके कितने numbers के सिनारियो में आपको ट्रेड नह होता है ठीक है एक example दिखाने के लिए मैं आपको चार्ट में लेकर चलता हो चार्ट में हम लोग देखेंगे कि यह जो market है यह sideways है लेकिन uptrend to sideways है ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है यह uptrend to sideways है अगर आपको downtrend to sideways market पता करना है तो इसे बोलता है downtrend to sideways market यह होता है ऐसे scenario में option buyer को lost होता है जनरली ऐसे scenario इनी दो कारणों की वज़े से यह फिर इनी दो scenario की वज़े से बनते है second number का scenario जहाँ पर market downtrend to sideways होता है और फिप्थ नंबर का scenario जहाँ पर market uptrend to sideways होता है और यहाँ अगर हम लोग बात करे 8 और 9 नंबर के scenario की तो यहाँ पर market बिल जो है वो एक लाइन बना करके चलने लगता है उसका भी एक्जांपल अगर मैं आपको देना चाहूं उस तरीके का भी सिनारियों हम लोगों को देखने के लिए मिलता है तो वो यह सिनारियों है कि एक छोटे से रेंज में मार्केट जो है वो ट्रेड कर रहा है बहुत कम रेंज में मार्केट ट्रेड करता है अगर सपोर्ट रेंज विक ट्रेड करता है इन दो सिनारियों के अंदर तो वहाँ पर भी आपको ऑप्शन बाइंग का ट्रेड नहीं लेना है तो यह वो सिनारियों थे जहाँ पर आपको option buying नहीं करनी है और अपना पैसा जो है वो बचाना है patiently hold करना है और वहाँ पर आपको एक trade जरूर मिलेगा उसके बाद जब market sideways से trending में convert होता है तो कैसे होता है मान लेते हैं कि ये sideways market ऐसे चल रहा है तो आप उपर और नीचे की range draw कर लो और जैसे ही ये breakout करें ऊपर की तरफ या फिर नीचे की तरफ आप either side कहीं पर भी एक जगह पर trade ले सकते हो अगर मैं आपको sideways से trending होने का अगर scenario बताओ market के अंदर तो यहाँ पर एक best example मेरे सामने आता है कि market यहाँ पर sideways बना हुआ था sideways to downtrend था और जब भी यह breakout आया एक बड़ी candle बनी और उसके बाद आपको momentum में बहुत बड़ा profit जो है वो option buying की तरफ मिला तो आपको क्या करना है अगर sideways जा रहा है market तो वहाँ पर trade नहीं करना है उसकी range को draw कर लो और उसकी range का जब भी breakout आये तो वहाँ पर आपको trade करना है और breakout fail भी अगर हो तो दूसरी direction में आपको तुरन trade जो है वो initiate कर देना है तो ऐसे करके आप अपने पैसे को बचा भी सकते हो brokerage भी बचा सकते हो और losses के पैसे को भी बचा सकते हो और उसको सही जगह पर लगा करके पैसा बना सकते हो जब आपके पास limited fund हो thank you so much दोस्तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को like जरू कर देना चैनल में नहीं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन के उपर प्रेस जरू कर देना और अगर आपको LTP calculator की community batch join करनी है तो उपर whatsapp number चल रहा होगा next month की batch में आप मुझसे जूड सकते हो और ऐसे ही trading की techniques जो है वो जान करके उसमें practice और सीख सकते हो thank you so much मैं मिलता आपको next टूडियो में तब तक के लिए goodbye